सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार का हलफनामा। समलैंगिक विवाह पर केंद्र सरकार ने क्या कहा? समलैंगिक विवाह को मान्यता देने का विरोध। जी, सही सुना आपने। समलैंगिक विवाह को भारत में फिलहाल मान्यता मिलने नहीं जा रही है, क्योंकि इसके खिलाफ केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल किया है, जिसमें इस विवाह व्यवस्था का विरोध किया गया है। अपने छप्पन पेज के हलफनामे में सरकार ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने अपने अपने फैसलों में व्यक्तिगत स्वतंत्रता की व्याख्या को स्पष्ट किया है। इन फैसलों की रोशनी में भी इस याचिका को खारिज कर देना चाहिए, क्योंकि उसमें सुनवाई करने लायक कोई तथ्य नहीं है। कानून के मुताबिक भी समलैंगिक विवाह को मान्यता नहीं दी जा सकती, क्योंकि उसमें पति और पत्नी की परिभाषा जैविक तौर पर दी गई है। समलैंगिक विवाह में विवाद की स्थिति में पति और पत्नी को कैसे अलग-अलग माना जा सकेगा? सुप्रीम कोर्ट में सरकार ने जो हलफनामा दाखिल किया है, उसमें साफ-साफ कहा गया है कि अगर हम ऐसी व्यवस्था को अनुमति देते हैं तो भारत की सामाजिक मान्यताओं और पारिवारिक व्यवस्था के खिलाफ होगा, जिसमें कई तरह के कानूनी पेच भी देखने को मिलेंगे। इस साल 6 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिक शादी के मसले पर केंद्र को नोटिस जारी किया था। साथ ही अलग-अलग हाई कोर्ट में लंबित याचिकाओं को अपने पास ट्रांसफर करा लिया था। कानून मंत्रालय की ओर से कहा गया है कि भारत में परिवार का मतलब पति, पत्नी और उन दोनों की संतानें हैं। समलैंगिक विवाह इस पर खरा नहीं उतरता। संसद में पारित विवाह कानून और अलग-अलग धर्मों की परंपराएं इस तरह की शादी को स्वीकार नहीं करती। केंद्र ने कहा कि ऐसी शादी को मान्यता मिलने से दहेज, घरेलू हिंसा कानून, तलाक, गुजारा भत्ता, दहेज हत्या जैसे तमाम कानूनी प्रावधानों को अमल में ला पाना कठिन हो जाएगा। ये सभी कानून एक पुरुष को पति और महिला को पत्नी मानकर ही बनाए गए हैं। आपको बता दें कि याचिकाकर्ताओं के मुताबिक 2018 में सुप्रीम कोर्ट की संविधान बेंच ने समलैंगिकता को अपराध मानने वाली आईपीसी की धारा 377 के एक हिस्से को रद्द कर दिया था, जिसके बाद से गे सेक्स को अपराध नहीं माना जाता है। याचिकाकर्ताओं के मुताबिक ऐसी स्थिति में जो लोग साथ रहना चाहते हैं, उन्हें कानून के मुताबिक शादी की इजाजत मिलनी चाहिए। इस सवाल के जवाब में केंद्र सरकार का रुख साफ था कि दो लोगों के बीच सहमति से बने शारीरिक संबंध को अपराध न समझना और उनका शादी को कानूनी दर्जा देना दोनों अलग-अलग बातें हैं। याचिकाकर्ता इस तरह की शादी को अपने मौलिक अधिकार की तरह बता रहे हैं, ये गलत है। सोमवार को chief justice D Y Chandrachud, justice P S Narasimha और जस्टिस जे पी पारडीवाला की बेंच इनकी याचिकाओं पर सुनवाई करेगी। ये बेंच आगे होने वाली विस्तृत सुनवाई की रूपरेखा को तय कर सकती है। इस खबर में अभी इतना ही। आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।